नमस्कार स्वागत अब सभी को आप देख रहे हैं वैशो व्याप पार और मैं हूँ आपके साथ शारेणी बाटक चलिए हज़र डालते हैं आज की बड़ी कबर पर प्री इडियर्स के रेंचो ने चीन को दिया मुगतोर जबाब बोले बाइकार करो मेड इन चाइना चीन के साथ सीमा पर तनाव को लेकर लड़ाग के रहने वाले रैमन मैकसे से अवाड बिजेता और सिक्षा विद और समास से भी सोनम बंगचुक ने चीन को उसी की भाशा में जवाब देनी की बात की है बता दे फिल्म थ्री इडियोट्स में आमिर खान ने सोनम बंगचुक का ही किरदार निभाया था उस फिल्म में आमिर खान को लोग प्यार से रैंचो बनाते थे सीमा विवाद पर अब सोनम ने जवाब दिया है इस वीडियो को उन्होंने अपने YouTube पेज पर शेयर किया है उन्होंने लोगों से चीन के बने सामान को बाईकार्ट करने को कहा है सोमन बंग्चुप ने कहा है कि अगर हम चीन का सामान खरीदना बन कर दे तो चीन की आर्थिक रिट तूट जाएगी और वह घबरा कर बाचीत के लिए सामने आएगा उन्होंने कहा जब सीमा पर तनाव होता है तो हम अपने घरों में ये सोच कर आराम से सोजाते हैं कि सीमा पर हमारे सैन एक चवाब दे रहे होंगे लेकिन इस बार चीन पर दो तरफा हमला करने की जरूरत है हम हर साल पाँच लाग करोड का सामान चीन से खरीटे हैं इनी पैसे का इस्तिमाल चीन अपने सैन सामान के लिए खर्च करता है सोमन वंग्चुक ने लोगों से चीन के बने सामानों को बाइक काज करने की अपील की उन्होंने कहा चीन को सबसे बड़ा जो डर है वही हो चीन की अर्थविवस्था डगमगाए और उनकी जनता विरोध में आए और तकता पलट हो अगर हम ऐसा नहीं करेंगे तो सोचे क्या होगा हमारी सेना जंग लड़ रही होगी और हम चीनी समान को खरीद कर चीन को पैसा भीज रहे होगे सोमन बंग्चुक ने अपने फोन से चीनी एप्स को अनिंस्टॉल कर दिया है उन्होंने टिक टॉक शेर इट चैसे एप्स को हटा दिया है और लोगों से भी ऐसा करने को कहा है साथी चीनी मोबाइल को भी बाइक कार्ट करने को कहा है चीनी समान का विरोध करने से होगा भारत को फाइदा सोमन बंग्चुक ने पियम मोदी के स्पीच का भी जिक्र किया जहां उन्होंने लोगों को विजन दिया था स्वाह लंबन का उन्होंने कहा यह तब हो सकता है जब देशी चीजों का इस्तेमाल करें और इससे मज़दूरों को रोजगार भी मिलेगा और देश की प्रगती होगी तो आज के सफर में हमारे साथ इतना ही देखते रहिए वैश्य व्यापा और मुझे दीजी इजाज़त नवश्का है अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ वीडियो को शेर करना ना भुले